नीट 2 बजे होना था, 11 बजे उसके फादर एक्सपायर हो जाते हैं। उस कंडीशन में वो बच्ची नीट का एग्जाम देने गई। और तो ब्लाइंडली आप ड्रॉप लीजिए, मेरी बात मानिए, लीजिए। उसका रीजन मैं आपको बताता हूँ। पार्शियल ड्रॉप अंगारों पे चलने के बराबर होता है, इसके बारे में कोई बात नहीं करता है, है ना। इंडियन गवर्नमेंट इतना ज्यादा एनकरेज कर रही है इस पर्टिकुलर फील्ड के अंदर कि आपको आज नहीं तो कल बहुत ब्राइट फ्यूचर मिल ही जाएगा। और सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट नहीं, ऑल ओवर the world लोगों को या बच्चों को पता ही नहीं है इसके बारे में। हाय, आज इस पर्टिकुलर टॉक में अपन बात करने वाले हैं आपकी neet journey को लेकर कि अगर आप नीट देना स्टार्ट करते हैं तो ड्यूरिंग the journey जब तक आपका नीट नहीं निकलता है तब तक अपने को किन बातों का ध्यान रखना है और आप क्या-क्या स्ट्रगल फेस करने वाले हैं। आइए उन सारी चीज़ों के बारे में आज अपन स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है Aditya Jain और बच्चे मुझे AJ Sir के नाम से जानते हैं और उनका कहना है कि मैं फिजिक्स को बायो से भी इजी बना देता हूं। अब ये सवाल जब या ये चीज़ जब मैं बताता हूं बच्चों को कि मैं फिजिक्स को बायो से इजी बना देता हूं, या बच्चा कोई दूसरे बच्चे को बता रहा रहता है, तो उस टाइम ये सवाल जरूर उठता है आपके अंदर कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए हम 2023 और 2024 के दो पोल देखते हैं, जहां पर मैंने टेलीग्राम चैनल पे बच्चों से ओपन पोल करवाया जिसमें 60% से ज्यादा ऑडियंस का यह मानना है, जो मेरे से रिगरसली पढ़े हुए हैं, कि हाँ फिजिक्स बायो से इजी बनाया जा सकता है। बट सवाल आता है कैसे? उसका जवाब बहुत सिंपल है, you have to follow a magical process जो मैं आपको बताने वाला हूं। क्यों? क्योंकि जब आप neet journey में एंट्रेंस करेंगे, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपने बायो क्यों लिया? क्योंकि आप मैथमेटिक्स से बचना चाहते थे। मैक्सिमम ऑफ the बच्चों का ये इशू होता है, राइट? बट जब फिजिक्स सामने आता है तो आपको पता लगता है कि यार मैथमेटिक्स वापस से पीछे पड़ गया। ऐसा ही होता है ना? जी हाँ, मैं ये सारी चीजें इसलिए जानता हूं क्योंकि जब मैंने 3 साल one of the biggest offline centre पर पढ़ाया इंडिया के, तब जब हजारों बच्चों को एक साथ मेंटर कर रहे थे, तब इन सारी चीजों का एक्सपीरियंस लिया कि एक नीट एस्पायरेंट को क्या क्या इशू आता है। अब बात स्टार्ट करते हैं मैजिकल प्रोसेस की, राइट? मैजिकल प्रोसेस बहुत सिंपल है, आपको 3 स्टेप फॉलो करनी है। पहली स्टेप, बेसिक मैथमेटिक्स के ऊपर कमांड बनानी है। You have to learn basic mathematics in a way कि आपको उसकी लैंग्वेज समझ आ जाए। मैथमेटिक्स एक लैंग्वेज है, मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है। एक लैंग्वेज है, जैसे आप हिंदी लिखते हैं, पढ़ते हैं, तो वो जो लिखा हुआ है वो कुछ बतलाता है आपको। सिमिलरली इंग्लिश लिखते हैं। ऐसे ही अगर इस यूनिवर्स को समझना है ना आपको, तो इस यूनिवर्स की लैंग्वेज है मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स अगर आप एक इक्वेशन लिख रहे हैं तो वो कुछ कहती है, अगर आप वो पढ़ना सीख गए तो कितना आसान हो जाएगा यार, आप खुद सोचो। तो आपको मैथमेटिक्स सिर्फ एज अ मैथ नहीं देखना, उसको एज अ लैंग्वेज देखना है। जैसे कि मैं बहुत सिंपल सी बात करता हूं, बच्चों को यही नहीं पता रहता कि इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन क्या होता है। उनको फॉर्मूले रटवा दिए जाते हैं कि x to the power n का इंटीग्रेशन करोगे तो x to the power n plus 1 divided by n plus 1 plus of c लगा देंगे, बट उनको ये पता ही नहीं है कि इंटीग्रेशन एक्चुअल में क्या होता है। ये एक लैंग्वेज होती है, कुछ बताता है कब इसको यूज करना है, कैसे यूज करना है, इसके बारे में कोई बात नहीं करता है, है ना। तो अगर मैं आपको कहूं कि चीजों को अगर तोड़ के देखा जाए, एकदम बिल्कुल minute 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 तोड़ दिया, एक तरबूज है उसको इतने पार्ट में तोड़ दिया, इतने पार्ट में तोड़ दिया कि इनफाइनाइट पार्ट हो गए। अब एक पार्ट को उठा के देखूंगा और उस तरबूज की अगर मैं प्रॉपर्टीज को स्टडी करने लगूंगा ना, वो कहलाएगा डिफरेंशिएशन। और उस एक छोटे से इनफाइनाइटली स्मॉल पार्ट से जब मैं वापस से पूरा तरबूज बना देता हूं ना, वो जो प्रोसेस होती है वापस से छोटे से पार्ट से पूरा तरबूज बनाने की, उस प्रोसेस को कहा जाता है इंटीग्रेशन। देखो कितना आसान है। अगर आप चीजों को ऐसा करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है, वेक्टर्स को कब यूज करना है, ग्राफ क्या कहते हैं, अगर ये चीज आपको फिजिक्स पढ़ाने के पहले ही बता दी जाए ना, तो बिलीव मी बच्चों, आपको फिजिक्स में ज्यादा कुछ पढ़ने के लिए रह नहीं जाता है। जब हम पढ़ाते हैं तो अराउंड 15 से 20 लेक्चर सिर्फ मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं और बच्चों को साफ कहते हैं कि अभी आपको इस पे ध्यान रखना है, हर एक एक चीज, एक एक इक्वेशन फिजिक्स में कहां यूज होगी पहले ही बता दो ना अगर बच्चे को, तो बेसिक मैथमेटिक्स जिससे वो डरता था वो उस बच्चे का दोस्त हो जाता है। तो पहली स्टेप क्या है, आपको बेसिक मैथमेटिक्स ऐसे पढ़नी है, उसको एज अ लैंग्वेज देखना है, उसको इससे डरना नहीं है, उसको अपना दोस्त बनाना है। ये थी पहली स्टेप। दूसरी स्टेप मैकेनिक्स। मैकेनिक्स यानी कि one dimensional motion, two dimensional motion, NLM, work power energy. अगर आप ये बहुत रिगरसली पढ़ते हैं और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं ना ड्यूरिंग जब आपको ये पढ़ाया जाता है, तो इस पर्टिकुलर टाइम पर आप फिजिक्स का एप्टीट्यूड बिल्ड कर रहे होते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। जब आप छोटे थे तो आपको गिनती सिखाई गई थी उंगलियों के ऊपर 1 2 3 4। फिर उसके बाद आपको सिखाया गया था 2 + 2 4 करने, तो आप करते थे 1 2, और फिर उसके बाद करते थे 1 2, फिर ये 4 हो जाते थे 1 2 3 4, आप ऐसा ऐड कर देते थे, राइट। धीरे धीरे सीखते ना। आज आपसे पूछूं अगर मैं 2 + 3 कितना होता है, आप तुरंत आंसर करेंगे सर 5 होता है, है ना। सिमिलर वे में फिजिक्स को सीखने की स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होती है, जहां पर आपको मैकेनिक्स धीरे धीरे होले होले सीखना पड़ता है। यहां पर आप बार बार गलती कर रहे होंगे, यहां पर आप फॉर्मूला लगाना सीख रहे होंगे, यहां पर आप क्वेश्चन के साथ स्ट्रगल कर रहे होंगे, यहां पर आप सीख रहे होंगे कि फिजिक्स को देखना कैसे है, समझना कैसे है। एक बार अगर आप ये स्टेप पार कर लेते हैं, अच्छे से टाइम दीजिए जब आप मैकेनिक्स पढ़ रहे हो, बहुत अच्छे से समझिए सवाल को, धीरे धीरे आपको पता लगेगा कि फिजिक्स में मैकेनिक्स के कॉन्सेप्ट पूरे पूरे यूज होते हैं। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको बहुत छोटा सा। SHM या वेव्स आपको बहुत टफ लगता है, बट अगर मैं आपसे कहूं कि SHM या वेव अलग से पढ़ने की जरूरत है ही नहीं, उसमें पूरे पूरे कॉन्सेप्ट आपके न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के आएंगे, काइनेमेटिक्स के आएंगे, वर्क पावर एनर्जी के आएंगे। SHM कोई अलग से टॉपिक नहीं है, it's a application of mechanics. आप मैकेनिक्स पढ़ो, उसकी एप्लीकेशन लगाओ। SHM अलग से नहीं पढ़ाते हम कभी, पहले ही कह देते हैं बच्चे को कि भाई ये SHM में यूज होगा, ये पहले ही बता दो ना। चीजों को यूनिफाई करके पढ़ाओ और चीजों को यूनिफाई करके देखो। तो दूसरी स्टेप थी मैकेनिक्स के ऊपर कमांड बनाना। तीसरी स्टेप आती है आपकी प्रैक्टिस करने की। आपको प्रैक्टिस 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 करनी ही पड़ेगी, इसके अलावा और कोई दूसरा चारा है नहीं आपके पास। अगर आप ये तीन स्टेप बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं ना, तो आपका फिजिक्स में automatically interest over the period of time develop हो जाएगा। इसके साथ एक बात मेरी और बहुत अच्छे से ध्यान रखना, वो बात यह है कि जब आप टॉपिक्स पढ़ रहे हो तो टॉपिक्स को कनेक्ट करके पढ़ने का ट्राई करना। आप इसको fourth step of magical process भी कह सकते हैं। इसको मैं कहता हूं the process of unification. कहीं ना कहीं फिजिक्स आपकी यूनिफिकेशन के ऊपर ही बेस्ड रहती है। कैसे, मैं आपको बताता हूं एक सिंपल से एग्जांपल से। वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट जब आप पढ़ने जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि भैया ए क्रॉस बी आप करते हो, उसका magnitude A B sine theta लिखते हो, बात खत्म, बस आप इतना पढ़ के छोड़ देते हो, है ना। फिर उसके बाद जब आ रहा होता है आपको नहीं पता कब कैसे क्या यूज करना है। लेकिन एक बार अगर आप वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ लें और उसको यूनिफाई कर दें पहले ही कि भैया वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट का एप्लीकेशन आपका टॉर्क में आएगा, एंगुलर मोमेंटम में आएगा, उसके बाद आपका मैग्नेटिज्म में आएगा, पहले ही सीख लो ना ये सब। आपने चीजों को यूनिफाई कर दिया, आपके न्यूरॉन्स कनेक्ट हो गए। साइंटिफिक अप्रोच यही रहती है ना, चीजों को याद, चीजों को समझते कैसे हैं, जितने ज्यादा न्यूरॉन्स आपके कनेक्ट रहेंगे उतना ज्यादा आप चीजों को समझ सकेंगे। This is the magical process of learning physics. हम अपने बच्चों को ऐसे ही पढ़ाते हैं, इन चार स्टेप्स के ऊपर हर एक लेक्चर में एम्फेसाइज करते हैं, बेसिक मैथमेटिक्स, उसके बाद मैकेनिक्स, उसके बाद प्रैक्टिस और चौथा जो स्टेप होता है वो होता है यूनिफिकेशन का। अगर आप ये चार स्टेप के ऊपर काम कर लेंगे तो फिजिक्स आपके लिए बायो से खुद ब खुद इजी हो जाएगा, क्योंकि फिजिक्स की एक खास बात है, आप एक चीज से 10 चीज समझ सकते हो। ऐसे करके मैंने फिजिक्स को बायो से इजी बनाया। अब आते हैं दूसरे चैप्टर के ऊपर neet preparation का। जब आप ड्यूरिंग प्रिपरेशन जा रहे होंगे, फिजिक्स आप इजी बना रहे होंगे, अब आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो रहे होंगे, धीरे धीरे टेस्ट दे रहे होंगे बहुत सारे, नीट हो जाएगा। अनफॉर्चुनेटली इस बार 25 लाख सीट्स थी और लगभग लगभग 59,000 सिर्फ गवर्नमेंट सीट्स हैं। तो अब आप सोचिए 24 लाख से ज़्यादा बच्चे एक सवाल पूछ रहे होते हैं, सर ड्रॉप लूं या पार्शियल ड्रॉप लूं? है ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा, शायद आप अभी इस पर्टिकुलर स्टेज पे होंगे। एक फेस अपना फिजिक्स सीखना वाला हो गया, दूसरा फेस आपका आ जाता है, सर ड्रॉप लूं या पार्शियल ड्रॉप लूं? हर बच्चा नीट का यही पूछ रहा होता है, कोई रोते हुए पूछ रहा होता है, कोई खुश होते हुए पूछ रहा होता है। तो इसका जवाब मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूं कि आपको ड्रॉप लेना है भाई या पार्शियल ड्रॉप लेना है। सुनिए, अगर आपका स्कूल के साथ फर्स्ट अटेम्प्ट था और आप फर्स्ट ड्रॉप लेने का सोच रहे हैं तो ब्लाइंडली आप ड्रॉप लीजिए, मेरी बात मानिए, लीजिए। उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। जब आप स्कूल के साथ प्रिपेयर कर रहे होते हो तो आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं होती है, आप ब्राइट बच्चे हो, आपको सब चीज समझ आती है, लेकिन नीट जैसा एग्जाम प्रैक्टिस मांगता है और जब आप स्कूल के साथ प्रिपेयर कर रहे हैं तो प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं। स्कूल का होमवर्क, स्कूल की प्री बोर्ड, स्कूल के असाइनमेंट, स्कूल आना जाना, काफ़ी टाइम निकल जाता है। फिर कोचिंग भी जाते हो लेकिन प्रैक्टिस नहीं कर पाते हो। स्कूल में तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाते हैं लेकिन नीट में आते हैं महज 100, 280, 250 मार्क्स तक मैक्सिमम ऑफ the बच्चों की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपने अपना एक्चुअल पोटेंशियल कभी टेस्ट ही नहीं किया होता है। तो अगर आपका फर्स्ट ड्रॉप होने वाला है, आप ले सकते हैं बिल्कुल ब्लाइंडली, इसमें कोई भी निसंदेह या संदेह आपके अंदर नहीं रहना चाहिए कि आपको ड्रॉप लेना है या नहीं। फर्स्ट ड्रॉप में आप लीजिए। बात करते हैं सेकंड ड्रॉप की, यानी थर्ड अटेम्प्ट की। फर्स्ट ड्रॉप लेने के बाद डिस्ट्रैक्शन आ गए आपकी लाइफ में, किसी कारणवश आप मेहनत नहीं कर पाए। अब ये कारण जायज भी हो सकते हैं और नाजायज भी हो सकते हैं। कैसे जायज होंगे कि भाई आपके घर में कोई ट्रेजेडी हो गई, ठीक है, समझता हूं आप नहीं पढ़ पाए, आपको पता है आपके मार्क्स अच्छे आ रहे थे टेस्ट में लेकिन आप नहीं पढ़ पाए। हो सकता है कोई बीमार पड़ जाए, हर बार होता है ऐसा। इस बार का आपको एक किस्सा सुनाता हूं, शायद आप अगर सुन लेंगे तो आपकी रूह कांप जाएगी। एक बच्ची है, उसका मैसेज आया, सर फादर का लीवर खराब हो गया था, कॉन्टिन्यूसली, उसका भी स्क्रीनशॉट यहाँ डलवा देंगे, कॉन्टिन्यूसली थ्रू आउट the year हमने स्ट्रगल किया, मेरे अच्छे मार्क्स आ रहे थे 660 I think, अगर मेरे को सही से याद है उसका मैसेज, तो 660 अराउंड उसके मार्क्स टेस्ट में आ रहे थे। उसके फादर बीमार थे, नीट 2 बजे होना था, 11 बजे उसके फादर एक्सपायर हो जाते हैं। उस कंडीशन में वो बच्ची नीट का एग्जाम देने गई और उसके 505 मार्क्स आए। अब आप बताइए उसका ड्रॉप लेना बनता है या नहीं बनता है। मैंने उसको एश्योर किया कि बेटा आप ड्रॉप लो और आपको जो भी इशू होता है during preparation I will take care of that particular problem personally, और the day आपका नीट निकलेगा उस दिन आपकी वॉइस हिंदुस्तान के हर एक बच्चे तक पहुंचेगी। मैंने उसको प्रॉमिस किया। तो ये वैलिड रीजन था ना उसका। मैंने उसको कहा आप लो। ऐसे ही अगर आपका वैलिड रीजन है तो आप ड्रॉप लीजिए, लेकिन आपका वैलिड रीजन नहीं है, आप डिस्ट्रैक्ट हो गए, आप सोशल मीडिया में फंस गए, आपके पर्सनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम हो गया, आपके दोस्त से लड़ाई हो गई, आप टाइम वेस्ट करते रह गए, आपने प्रैक्टिस नहीं किया, सब पता होते हुए भी, और आपके 400 से कम नंबर आ रहे हैं, तो मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि आप फुल ड्रॉप लो। अब आप अपना ईयर सेव करिए और पार्शियल ड्रॉप की तरफ जाइए। यानी अगर सेकेंड ड्रॉप में आपके 480, 490, 500 मार्क्स हैं तो ही आप ड्रॉप लेने का सोचना, लेकिन उसके पहले आपको आपकी गलती पता होना चाहिए और उसको कैसे सुधारना है वो पता होना चाहिए। लेकिन आपके 450 से कम मार्क्स है ना बच्चों, तो मैं आपको ये नहीं कहूंगा कि आप फुल ड्रॉप लीजिए। सेकंड ड्रॉप के बाद आप पार्शियल ड्रॉप की सोचिए, आप ईयर सेव करने की सोचिए। अब अगर पार्शियल ड्रॉप भी ले रहे हो तो वहां पर एक बहुत बड़ा इशू आप फेस करेंगे। वो इशू ये होगा कि भाई नवंबर तक तो अच्छा चलेगा आपका, क्यों? क्योंकि अभी अभी आपको कॉलेज मिलेगा, नवंबर तक आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। अब नवंबर के बाद कॉलेज भी आ गया, अब अगस्त नवंबर के बीच में यहाँ कहीं कॉलेज आपके स्टार्ट हो जाएंगे अगर आप BDS BAMS ले रहे होंगे। अभी करते हैं अपन इसके बाद भी कि भाई नीट से आप कौन कौन से और क्या क्या कर सकते हो। तो यहाँ पर एक इशू आप फेस करोगे कि फरवरी के टाइम पर आपके कॉलेज के एग्जाम भी होंगे और आपको नीट की प्रिपरेशन भी करनी होगी। अब क्या करेंगे? अब आप यहाँ पर फंस जाओगे, आप लिटरली फंस जाओगे। इसमें आपकी गलती नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। जब आपने डिसीजन लिया था कि मेरे को पार्शियल ड्रॉप लेना है, और अगर वहां पर आप डिसीजन मेकिंग कर लेते कि चाहे कुछ हो जाए मेरे को दिन का 8 से 9 घंटे नीट की प्रिपरेशन में देना है, आप पहले से माइंड मेकिंग करके चलते कि भैया मुझे पता है कि कॉलेज के एग्जाम आने वाले हैं, मैं नीट उस टाइम पे संभालते हुए चलूंगा। अगर आप इस स्टेप से निकल गए तो आपका पार्शियल ड्रॉप सक्सेसफुल हो जाएगा। यही वो स्टेप, यही वो टाइम है जहां पर 95% ऑफ पार्शियल ड्रॉपर हिम्मत छोड़ देते हो, नीट की प्रिपरेशन छोड़ के जो कोर्स उन्होंने एनरोल किया था उसमें लग जाते हैं। और ये सत्य बात मैं बता रहा हूँ। तो पार्शियल ड्रॉप आप अगर सेकेंड टाइम ड्रॉप लेने जा रहे हैं और 450 से कम मार्क्स हैं तो you can opt for partial drop. हाँ, अगर आप ये समझते हैं कि बिल्कुल आपने जो गलती की है आप उसको सुधार सकते हैं, कैसे सुधारना है वो अगर आपके पास लिखा है तो आप फुल ड्रॉप का सोचना, otherwise I would recommend you to go for the partial drop, right. अब आपका थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ अटेम्प्ट आता है बच्चों, Let's say आपका फोर्थ अटेम्प्ट चल रहा है या फोर्थ ड्रॉप आपका चल रहा है, फोर्थ अटेम्प्ट या फिफ्थ अटेम्प्ट में जा रहे हो और आपके 400 मार्क्स आ रहे हैं। मैं फिर कहूंगा कि बेटा आप पार्शियल ड्रॉप के लिए जाइए, आप ईयर सेव करिए। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाह रहा हूं, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं। टाइम बहुत लिमिटेड है और उस लिमिटेड टाइम में आपको आपका आउटपुट देना है। आपने 4 अटेम्प्ट दे दिए और 400 मार्क्स तक अगर आप पहुंच पा रहे हो तो आप ईयर सेव करिए, आप एक अच्छा कॉलेज लीजिए, वहां पर अपना स्किल सेट डेवलप करिए। यहां पर जहां आपको इस प्रिपरेशन में सवाल आएगा ड्रॉप और पार्शियल ड्रॉप, तो आप इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखना कि भाई पार्शियल ड्रॉप अंगारों पे चलने के बराबर होता है। पार्शियल ड्रॉप में आप अपने आप से लड़ रहे होंगे, आपको टाइम नहीं मिल रहा होगा। पार्शियल ड्रॉप में ऑफलाइन जाने का तो भैया गलती भी मत करना। रीजन, दिन भर तो आप कॉलेज में जा रहे हो, उसके बाद ऑफलाइन जा रहे हो, आने जाने में 2 घंटा लगा रहे हो, बेटा आपके पास प्रैक्टिस का टाइम कब बचा? Think about it. Partial drop में जो भी आप ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर रहे हो उसमें यह बात ध्यान रखना कि पर्सनल मेंटरशिप जरूर हो। क्यों? क्योंकि आपका अपने आप से लड़ाई चल रही होगी, आपका ब्रेकडाउन हो रहा होगा, आपको संभालने के लिए एक मेंटर होना चाहिए और फैकल्टी से बेस्ट मेंटर कोई नहीं होता, पहली चीज। दूसरी चीज, पार्शियल ड्रॉप में रिकॉर्डेड लेक्चर वो तो हर जगह आपके अवेलेबल रहते हैं, तो ये दो बातों का आप ध्यान रखना जिसमें मेंटरशिप बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको संभालने के लिए टाइमली एक मेंटर होना चाहिए। Now coming to the third question जो बहुत ज़्यादा आता है नीट एस्पायरेंट से हम लोगों को, वो ये आता है कि सर नीट थोड़ा सा टफ हो रहा है, कंपटीशन बहुत हो गया, हमने 2, 3, 4 साल प्रिपेयर कर लिया नीट के लिए, सर अब कुछ अल्टरनेटिव बताइए। इतना टाइम हमने नीट की प्रिपरेशन को दे दिया है कि अब हम इससे ही रिलेटेड कुछ करना चाहते हैं, नीट नहीं हुआ तो क्या हुआ? बच्चों आपका दर्द मैं समझता हूँ। बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि हम ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं तो हमको नहीं पता कि एक बच्चे की लाइफ में क्या चल रहा है। बट मैं वापस से आता हूँ उसी बात के ऊपर कि जब हम ऑफलाइन पढ़ाते थे तो वो one of the largest centre of India था, हज़ारों बच्चे डेली हमसे वहाँ पर मिल रहे होते थे। तो जब उनको देखते थे और वो जो सवाल हमसे पूछते थे ना, वो सवाल आज भी हमारे जहन में है। बच्चा बदल जाता है, वक्त वापस से पलट कर आता है और सेम सवाल लेकर आता है और सेम बच्चे के इमोशंस रहते हैं कि सर अब क्या करना है। तो इन चीज़ों को हम बहुत अच्छे से समझते हैं कि भाई सर नीट के अल्टरनेटिव बताइए। देखिए अल्टरनेटिव्स बहुत सारे हैं, बट अब जो मैं आपको कहना जा रहा हूं इसको बहुत अच्छे से समझिएगा।
आपका जो इंटरेस्ट है ना, आप उस इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अल्टरनेटिव देखिए। कोई भी कोर्स छोटा या बड़ा नहीं होता। मैं आपको एक बहुत छोटा एग्जांपल दे देता हूं। एक अच्छा डॉक्टर और एक अच्छे स्किल सेट वाला, लेट से कोई भी बायोटेक्नोलॉजी का बंदा होगा, वो सेम अर्न कर रहा होगा कहीं ना कहीं। आप इस चीज को समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूं। आपका स्किल सेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है, आप उस फील्ड के अकॉर्डिंग अपना अल्टरनेटिव देखिए। मैं आपको कुछ अल्टरनेटिव्स बता रहा हूं, अच्छे से सुनिएगा। अल्टरनेटिव्स क्या क्या है। सबसे पहला आता है आपका BDS, bachelor of dental surgeon. अब इसमें आजकल एक नई अफवाह चल रही है कि भैया बीडीएस की ज्यादा जॉब्स नहीं है, डेंटिस्ट की ज्यादा जॉब नहीं है। बट जैसे जैसे आप बड़े होंगे आपको पता लगेगा, if you are a good dentist, अगर आप एक अच्छे डेंटिस्ट हैं, आपने एमडीएस कर लिया, आपने एमबीए कर लिया डेंटल सर्जन में, आगे जाके जो आपका एमडीएस होता है, मास्टर्स ऑफ डेंटल सर्जन, तो आपका स्किल सेट अच्छा डेवलप कर लोगे। Over the period of time जब आपका नाम होने लगेगा, आप जिस शहर, जिस कस्बे या जिस हॉस्पिटल में आप बैठे होंगे वहां आपके नाम से पेशेंट पहुंच रहे होंगे। उस पर्टिकुलर टाइम पर आप रियलाइज करेंगे कि यार mbbs किया होता या बीडीएस किया होता बराबर ही है। आप समझो इस चीज को। अगर आपका स्किल सेट अच्छा है ना, तो आप एक बहुत अच्छे डेंटिस्ट बन सकते हैं अपने शहर, अपने कस्बे के। तो स्किल सेट डेवलप करिए। बीडीएस कोई छोटा कोर्स नहीं है, फुल टाइम कोर्स है, काफी टाइम काफी मेहनत मांगता है। इसके बाद आता है आपका BAMS, bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. Indian government इतना ज्यादा एनकरेज कर रही है इस पर्टिकुलर फील्ड के अंदर कि आपको आज नहीं तो कल बहुत ब्राइट फ्यूचर मिल ही जाएगा। और सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट नहीं, all over the world Ayurveda का बहुत ज्यादा प्रचार हो रहा है, बहुत ज्यादा पब्लिसिटी हो रही है, क्योंकि एलोपैथी में कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट्स देखे जाते हैं। पूरी की पूरी जनरेशन आपकी पुरानी, यानी आपके फादर जनरेशन, आपकी जो पेरेंट्स की जनरेशन और आपकी जनरेशन भी आगे जाके जब बड़े होंगे तो आपको पता लगेगा कि यार कुछ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिया जाए, स्किन के लिए हो सकता है, आपके इंटरनल ऑर्गन्स के लिए हो सकता है, कोई अच्छी बड़ी बीमारी के लिए, अच्छी तो नहीं बोलेंगे बीमारी को, कोई बड़ी बीमारी के लिए हो सकता है, है ना। तो इसके लिए आप आयुर्वेदा ऑप्ट कर सकते हो, जहां पर बहुत अच्छा स्कोप है। नेक्स्ट जो आता है आपका बीएचएमएस आता है। बीएचएमएस यानी bachelor of homeopathy medicine surgery. BHMS के अंदर में हाँ मैं ये कहूंगा कि थोड़ा सा फ्यूचर स्कोप कम है। अगर आपके घर में कोई होम्योपैथी डॉक्टर ऑलरेडी सेटल्ड है पहले से, then you can opt for this particular field, तब आपका फ्यूचर बहुत ज्यादा ब्राइट हो सकता है। इसके बाद आता है वेटरनरी। यहां पर एक चीज बोलूंगा मैं, आप कहीं पर भी रह रहे हो, आज की जनरेशन में जो पेट्स रहते हैं वो फैमिली मेंबर बराबर ही रहते हैं, है ना। Let's say आपके घर में कोई डॉग है तो आप उसको वैसे ही ट्रीट कर रहे होंगे जैसे आप अपने फैमिली मेंबर को ट्रीट करते हैं। तो अगर वो बीमार पड़ेगा तो उसका ट्रीटमेंट भी वैसे ही कराएंगे ना जैसे एक फैमिली मेंबर का कराते हैं, राइट। तो वेटरनरी फील्ड भी आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा स्कोप है। नर्सिंग आती है इसके बाद, nursing is mainly use for female, यहाँ पर ज़्यादा जाना प्रेफर करती हैं। Basically they are helpers to doctors, ये भी एक अच्छी फील्ड है। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो आपका आता है बायोटेक्नोलॉजी, एग्रीकल्चर, यहाँ पर भी जा सकते हैं। एग्रीकल्चर में इतना अच्छा स्कोप है कि एक एग्जांपल से समझते हैं कि भाई आपका जगह जगह आजकल एनवायरमेंटल चेंजेस के कारण एग्रीकल्चर करना मुश्किल हो जा रहा है, या फिर मेट्रो सिटीज में भी आजकल आप देख रहे होंगे बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर होने लगा है। हाइड्रोपोनिक्स करके एक न्यू टेक्नोलॉजी आई है, एक कमरे के अंदर ही मशरूम उगा दिया जाता है, एक कमरे के अंदर ही काफ़ी सारी सब्जी उगा दिया जाती है। तो एग्रीकल्चर में आप प्लांट म्यूटेशंस के बारे में सीखते हो और आपको बहुत कुछ फ्यूचर में आगे करने इसके लिए मिल सकता है। ये बेसिकली कुछ मैंने आपको बताया अल्टरनेटिव फील्ड अगर आप नीट के हो। इसके अलावा आप चाहते हो कि नीट में कोई अच्छे एग्जाम देना हो तो दो एग्जाम बताता हूं मैं। एक होता है आपका आईसर एप्टीट्यूड टेस्ट, IAT जिसको कहते हैं। इसमें आईसर और IISc आपको मिलता है। इस कोर्स के बारे में सबसे अच्छी बात बताता हूं, बट इससे सिमिलर कोर्स एक और एग्जाम होता है जिसका नाम है नेस्ट, है ना। अब IAT और नेस्ट की सबसे खास बात यह है, by the time you enter into the college you start getting the stipend from the government. मतलब कि आपको आपके पेरेंट्स के ऊपर बिल्कुल भी डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ता है। तो एक IAT और नेस्ट इतने अच्छे एग्जाम माने जाते हैं कि भाई आप शुरू से अर्निंग स्टार्ट कर देंगे, आपको फैमिली डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। और जब आप जाके इसमें PhD वगैरह करते हैं तो आप डायरेक्ट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे होते हैं। तो ये आपके कुछ मैंने अल्टरनेटिव बताए, CUET भी होता है इसके साथ, है ना, और छोटे मोटे एग्जाम तो आपके हर स्टेट में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होते रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि नीट अगर आप कर रहे हो तो उसका अल्टरनेटिव नहीं है, लोगों को या बच्चों को पता ही नहीं है इसके बारे में। तो ये आपका मैंने बताया कि ड्यूरिंग the neet journey आप कौन कौन से पर्टिकुलर स्ट्रगल्स फेस कर सकते हैं। एक तो सबसे पहले फिजिक्स आपका लग सकता है कि भाई आपको टफ हो रहा है, लेकिन मैंने उसको इजी बनाने की प्रोसेस आपको बता दी है। तो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई जो through out the NEET journey आप स्ट्रगल फेस कर सकते हैं। पहला आपका कि फिजिक्स को कैसे आपको टैकल करना है। फिजिक्स बायो से इजी है, मानिए जिन बच्चों ने मेरे से पढ़ा है उनको बिलीव हो गया है कि 3 से 4 महीने के बाद जब एक बार मैकेनिक्स खत्म हो जाता है उसके बाद फिजिक्स वाकई बहुत इजी हो जाती है। दूसरे टॉपिक उतने ज़्यादा इंटेंसिटी से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूसरी चीज़ यहाँ पर अपन ने बात की थी ड्रॉप और पार्शियल ड्रॉप, ध्यान रखिएगा जो भी पॉइंट्स मैंने बताए। तीसरी चीज़ अल्टरनेटिव टू नीट क्या क्या हो सकते हैं। एक और एमबीए जो अपन बोलते हैं कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट के अंदर होता है, वहां पर भी बहुत अच्छा स्कोप है, यानी कि एमबीए एंड हॉस्पिटल मैनेजमेंट, इसमें भी आप बच्चों ऑप्ट कर सकते हो। तो ये था एक छोटा सा सेशन आप लोगों के लिए। ध्यान रखिए अपना, मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, और जब भी लाइफ में अगर आपको डल फील होए तो ध्यान रखना अपने माँ बाप का चेहरा, जहाँ पर आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इनको प्राउड फील करवाना है at any stage of life. Thank you.